साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Bihari funny family पर। मैं इस चैनल पर शिक्षा विभाग से जुड़े हुए तमाम खबरों को लाता रहता हूं। तो यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको वीडियो का सौ समय नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। साथियों, मैं इस वीडियो में बात करूंगा DV से संबंधित document verification का जो प्रक्रिया bpsc उत्तीर्ण शिक्षकों का चल रहा है, उसके क्रम में एक नया पत्र हरेक जिलों से जारी किया गया है, जिसमें जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सभी प्राचार्य, प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक के नाम से यह पत्र लिखा है। जैसे कि मैं आपको डिस्प्ले पर दिखा रहा हूं कि यह जिला शिक्षा पदाधिकारी दरभंगा के द्वारा जारी किया गया पत्र है, जिसमें उन्होंने प्राचार्य प्राचार्य और प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक को संबोधित करते हुए कहा है, बिहार लोक सेवा आयोग बिहार patna द्वारा अनुशंसित अभ्यर्थियों के शैक्षिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र के संबंध में महाशय उपर्युक्त विषय के संबंध में अंकित करना है कि बिहार लोक सेवा आयोग बिहार patna द्वारा अनुशंसित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग उपरांत प्रखंड संसाधन केंद्रों में संबद्ध किया गया। प्रखंड संसाधन केंद्रों से पुनः उन्मुखीकरण हेतु सभी शिक्षक अभ्यर्थियों को विद्यालय से संबद्ध किया गया। वैसे सभी प्राचार्य, प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक को निर्देश दिया जाता है कि आपके विद्यालय में उन्मुखीकरण हेतु संबद्ध किए गए अभ्यर्थियों से उनका शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों के स्व अभिप्रमाणित प्रति प्राप्त करने के उपरांत यह सुनिश्चित करें कि अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त कराया गया प्रमाण पत्र सरकार या विभाग द्वारा निर्धारित आहारताओं को पूर्ण करता है अथवा नहीं। यदि किसी अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र पूर्ण नहीं पाया जाता है तो उक्त की स्थिति में इसकी सूचना अविलंब अधोहस्ताक्षरित कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे ताकि इस संबंध में अग्रेतर कार्रवाई की जा सके। यदि आप सबों के द्वारा इसकी सूचना सौ समय नहीं प्राप्त कराया जाता है तो यह माना जाएगा कि आपके विद्यालय में संबद्ध किए गए सभी अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र पूर्ण है, लेकिन भविष्य में यदि किसी अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों में त्रुटि या गलती पाई जाती है तो इस स्थिति में संबंधित प्राचार्य, प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक के विरुद्ध विधि संबद्ध कार्रवाई करने के लिए बाध्य होगी। तो साथियों, आपने देखा कि काउंसलिंग के समय जो इनके प्रमाण पत्रों का सत्यापन किया गया था, प्रमाण पत्रों का मिलान किया गया था, उसके बावजूद अब संबंध जिस विद्यालय से टैग किया गया है, इनको संबंधित किया गया है, उस विद्यालय के प्रधानाध्यापक के द्वारा अब इनके प्रमाण पत्रों की जांच की जाएगी। तो मैंने अपने पहले भी वीडियो में बताया था कि इन नवनियुक्त शिक्षकों के लिए को लेकर के जो है वह सरकार का कोई प्रॉपर प्लान नहीं दिख रहा है। कभी कोई लेटर निकलता है, कभी कोई लेटर निकलता है, कभी तुरंत उनको ट्रेनिंग में भेज दिया जाता है, तुरंत से फिर से उसी विद्यालय में ओरिएंटेशन के लिए भेज दिया जाता है। एक बार लेटर निकलता है, सुबह लेटर निकलता है कि हर एक बीआरसी में ओरिएंटेशन कार्यक्रम चलेगा या ट्रेनिंग का कार्यक्रम चलेगा, वहीं पर तुरंत लेटर निकलता है उनको अलग जिले में दूसरे जिलों के पीटीईसी या डाइट या अन्य ट्रेनिंग संस्थानों में भेज दिया जाता है। वैसे इस सब पर आपकी क्या राय है, आप अपना राय कमेंट बॉक्स में दें। इस वीडियो में इतना ही, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।